Hello traders, welcome to CPR trading YouTube channel. पहले तो मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ आप लोग को कि मैं दो से तीन दिन से वीडियो डाल नहीं पा रहा था। उसके पीछे का रीज़न ये था कि मैं अपने पेड मेंबर्स के साथ कोर्स कंप्लीट कर रहा था, ठीक है, और उसके रीज़न से मैं उन लोग के साथ थोड़ा बिजी था, इसलिए मैं आप लोग को ये वीडियो नहीं दे पाया। चलिए मैं आज का वीडियो दिखाता हूँ कि हम लोग कैसे आज के दिन ट्रेड कर सकते थे और हमें कहाँ कहाँ बाई करना था। उससे पहले मैं बता दूँ कि हमने भी आज ट्रेड किया और हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ, ठीक है। अगर आप देखोगे तो 452 पे बाई था हमारा, ठीक है, 452 पे बाई था और ये बहुत नीचे तक गया, ठीक है, आप देख सकते हो। और हमने पहले अगर दो ट्रेड का मैं बात करूँ तो पहला हमारा दो ट्रेड एसएल हिट हुआ था, उसके बाद हमें बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट भी हुआ, ठीक है। तो मैं बता दूँ, जब भी मैं ट्रेड देता हूँ तो मेरा ट्रेड देने के पीछे का लॉजिक जो रहता है वो सबको पता ही रहता है। और साथ में मैं ये चीज़ करता हूँ कि मैं जो भी ट्रेड देता हूँ तो मैक्सिमम उसमें पंद्रह से बीस रुपये का एसएल होता है, ठीक है। तो आज मेरा तीन एसएल हिट हुआ, जिसमें से फोर्टी फाइव पॉइंट गया तीन एसएल का, ठीक है, पंद्रह पंद्रह करके तीन एसएल का फोर्टी फाइव पॉइंट गया। और लेकिन हमने यहाँ पे बनाया कितना, हंड्रेड प्लस पॉइंट हमने एक ट्रेड में ही बनाया, ठीक है। तो ये सब चीज़ हमें ध्यान रखना है कि हमारा जब भी लॉस होगा तो लॉस हमें हमेशा छोटा होना चाहिए, प्रॉफिट हमेशा बड़ा होना चाहिए, ठीक है। अगर आप देखोगे तो एक ने ट्रेड लिया था तो उनका फोर्टी टू थाउजेंड का यहाँ पे एसएल हिट हो गया था, लेकिन नेक्स्ट ट्रेड में ही जो मैंने ग्रुप पे शेयर किया था पेड चैनल में, और मैं इन्होंने एटीन थाउजेंड का प्लस कर लिया, प्रॉफिट कर लिया। और साथ में ये प्रॉब्लम ये हुआ इनके साथ कि ये पूरा मूव कैप्चर नहीं कर पाए क्योंकि ये ड्राइविंग कर रहे थे, ठीक है। और बड़ा इनको मूव मिलता, बट ये जल्दी से बुक करके मार्केट से निकल गया। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि हम लोग जो स्ट्राइक प्राइस वगैरह चूज़ करते हैं वो कैसे करते हैं और हमारा ट्रेड देने के पीछे लॉजिक क्या होता है। देखिए, अगर आप यहाँ पे देखोगे, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मार्केट आज इतना खा अच्छा खासा निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों ऊपर गया क्यों, ठीक है। तो आप देखोगे कि पिछले दिन मार्केट एक रेंज में फंसा था, ठीक है, डे हाई डे लो के बीच में मार्केट फंसा हुआ था। और अगले दिन क्या होता है कि जो भी ट्रेडर्स यहाँ पे सेल करके बैठे हुए थे, ठीक है, जो भी डे हाई पे सेल करके बैठे हुए थे, मार्केट आज उनसे ऊपर ओपन हो गया, ठीक है। और ऊपर ओपन होने के बाद क्या हुआ कि जितने लोग ने एसएल लगाया था सबका एसएल हिट हुआ और फिर सबने लॉस बुकिंग किया और लॉस के बाद मार्केट ऊपर गया, ठीक है। दूसरा कॉन्सेप्ट, सीपीआर के ऊपर मार्केट ओपन हुआ, ठीक है, सीपीआर के मार्केट ऊपर ओपन होता है और क्या होता है, प्रीवियस डे हाई आर वन के भी ऊपर ओपन होता है। ये हुआ सेकंड। और थर्ड क्या है कि आप कल का सीपीआर देखो और आज का सीपीआर देखो, ठीक है। जो मैं वीडियो अपलोड किया है यूट्यूब पे कोर्स वाला, आप उसमें जाकर चेक कर सकते हो। ये कॉन्सेप्ट है कि अगर ये सीपीआर यहाँ पे है और नेक्स्ट डे का सीपीआर अगर नीचे बनता है, ठीक है, और अगले दिन सीपीआर के ऊपर मार्केट ओपन होता है, तो मार्केट ऊपर ही जाएगा, जो कि यहाँ पे हुआ। अब आप देखो मार्केट price action बनाते बनाते ऊपर गया, तो हमने जो ट्रेड लिया था वहाँ पर हमारा एसएल कहाँ कहाँ हिट हुआ था, पंद्रह पंद्रह पॉइंट को मैं बताता हूँ। यहाँ पे हमने ट्रेड लिया था ब्रेक होने पे और मार्केट यहाँ थोड़ा डिले किया ऊपर जाने में और यहाँ पे इसलिए प्रीमियम डीके की वजह से इस पोजीशन पे हमारा एसएल हिट हुआ। दूसरा बार कहाँ हुआ कि यहाँ पे हमने ट्रेड दिया, ठीक है, जब ये कैंडल ने क्रॉस किया इस लेवल को तो इस कैंडल के ऊपर हमने ट्रेड दिया और फिर से यहाँ पे डीके की वजह से हमारा एसएल हिट हुआ। लेकिन थर्ड बार जब डे हाई ब्रेक हुआ हमने ट्रेड लिया, बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ। उसके बाद भी एक दो ट्रेड लिया और अच्छा खासा हमने पचास सौ पॉइंट उसमें भी निकाला। अब देखिए कि मार्केट इतना बड़ा मोमेंटम कर चुका है, ठीक है, और कल के दिन हॉलीडे है, तो अब क्या हो सकता है। अगर आप निफ्टी का चार्ट देखोगे तो निफ्टी भी आपको सेम दिखेगा, निफ्टी भी वन साइड मूव किया है, ठीक है। आप देख लो निफ्टी भी कितना अच्छा वन साइड मूव किया है। तो अगर आपको ऐसा मोमेंटम दिख रहा तो आपको ये समझना चाहिए कि नेक्स्ट डे जब भी ट्रेडिंग होगा तो मार्केट थोड़ा साइड वे हो सकता है, ठीक है। एक जगह भी मार्केट नीचे आने की कोशिश नहीं किया, ठीक है, मार्केट पूरे पूरा टाइम पे ऊपर ही जाते रहा। इतना चीज़ क्लियर है। अब चलिए क्या करते हैं, मैं सबसे पहले बैंक निफ्टी का पाँच मिनट का चार्ट पे चलता हूँ और टुमारो CPR लगा कर देखता हूँ कि मुझे क्या दिख रहा है, ठीक है। मैं बैंक निफ्टी पर चला और इसमें मैं टुमारो CPR लगाता हूँ। पहले टुमारो CPR लगाते ही मुझे क्या पता चला कि ये वाइट CPR बना हुआ है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है price action के हिसाब से अगर मार्केट का लो यहाँ पे और हाई यहाँ पे और ये दोनों के बीच में डिफरेंस काफ़ी है तो नेक्स्ट डे CPR जो है वाइट CPR बनेगा। और वाइट CPR में क्या होता है कि हमें क्या ट्रेड करना होता है, अगर हमें ट्रेड करना भी है तो क्या ट्रेड करेंगे हम लोग, रिवर्सल, ठीक है, हम लोग रिवर्सल ट्रेड करेंगे। और रिवर्सल कहाँ कहाँ से आएगा वो मैं बता देता हूँ। Previous day high, previous day low, R one S one, day high, day low, CPR, ठीक है, ये सारे प्लेस से रिवर्सल मार्केट में आ सकता है। तो ये सब चीज़ आप लेवल ध्यान रखना अपने अंदर। अब चलिए मैं क्या करता हूँ, हायर टाइम फ्रेम में चलता हूँ। मैं वन डे का चार्ट ओपन करता हूँ और देखता हूँ यहाँ पे कौन सा स्ट्रक्चर बना है। अगर मैं वन डे का टाइम फ्रेम में आता हूँ तो आपको दिख रहा कि मार्केट में पैटर्न क्या फॉलो हो रहा। मार्केट यहाँ से जब ऊपर जा रहा था, यहाँ पे एक रेड कैंडल बना है बड़ा सा, फिर से एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बना, ठीक है, फिर से रेड कैंडल बना, फिर से एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बना। मतलब क्या है कि अगर कैंडल का अगर आप साइज देखोगे तो इधर बहुत ज़्यादा बायस बैठे हुए हैं, ठीक है, जो मार्केट में बड़ा बड़ा कैंडल बनाकर ऊपर भेज रहे हैं मार्केट को, ठीक है। तो अभी मार्केट यहाँ पे चल रहा thirty nine thousand five thirty six पे मार्केट ने क्लोज किया। तो अब पॉसिबिलिटी क्या है, मार्केट को ऊपर जा सकता है या फिर नीचे जा सकता है। उसके लिए अपन क्या करेंगे, मंथली CPR लगाते हैं।
ठीक है, मंथली CPR लगाते हैं हमें ये पता चल रहा है कि मार्केट आर वन के ऊपर आ चुका है। ठीक है, ये आर वन लेवल है, मार्केट आर वन के ऊपर आ चुका है। ठीक है, और जब भी मार्केट आर वन के ऊपर आता है तो बहुत ज़्यादा बुलिश का चांस मार्केट में रहता है। ये तो आपके सामने क्लियर हो गया। अब इसके साथ ये तो हो गया अपना प्रीवियस डे हाई, जो THURSDAY को अपना रहेगा, ये तो हो गया प्रीवियस डे हाई। लेकिन अपने लिए ये भी लेवल इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप क्या करेंगे, मार्क कर लेंगे। और कौन कौन सा लेवल और मार्क करेंगे, एक अपना मार्क करेंगे ये, ये वाला लेवल, दूसरा ये लेवल जो कि आर वन है, ये दोनों लेवल चार्ट पे अपन मार्क कर लेंगे। तो चलिए मैं जल्दी से मार्क कर लेता हूँ। मैं हॉरिजॉन्टल लाइन लेता हूँ और सबसे पहले मैं यहाँ पे हाई मार्क करता हूँ और एक सेकेंड, सबसे पहले मैं यहाँ पे हाई मार्क करता हूँ और उसके बाद अपना जो आर वन है आर वन मार्क करता हूँ। ठीक है, हमारे पास दोनों लेवल आ चुका है और ये लेवल अपने लिए क्या होगा, सपोर्ट। तो इसका कलर मैं कर देता हूँ ग्रीन। ठीक है, इसका कलर मैं कर दिया ग्रीन और जो ऊपर का लेवल है उसे मैं कर देता हूँ रेड। ठीक है, जो जिससे समझने में आसानी होगा। ठीक है, मैं कर दिया कलर चेंज। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पे मूविंग एवरेज लगाऊंगा। मुझे मूविंग एवरेज से क्या दिख रहा है, मार्केट सुबह ही मूविंग एवरेज से सपोर्ट लेता है और मार्केट एक बहुत अच्छा पैटर्न बनाकर ऊपर जा रहा है। अब यहाँ पे क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ है, यहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ ये है कि ये हाई ब्रेक हो और उसके बाद मार्केट यहाँ से ऊपर जाए एन पैटर्न बनाकर। पहला पॉसिबिलिटी ये हुआ। दूसरा पॉसिबिलिटी ये हो सकता है कि मार्केट एक जो चैनल फॉलो कर रहा, ठीक है, जिसे ब्रेक कर चुका है, उस चैनल को रिटेस्ट करके ऊपर जाएगा। और साथ में हमें ये भी पता है कि THURSDAY को हमें वाइट CPR मिलने वाला है, तो उस दिन थोड़ा मार्केट साइड वे हो सकता है, तो भी चीज़ हमें ध्यान में रखना है। अब हमें क्या करना है, वीकली CPR लगा लेना है और हमें वन आवर के टाइम फ्रेम पे आ जाना है। ठीक है, हमने वन आवर का टाइम फ्रेम लगा लिया यहाँ पे और मूविंग एवरेज भी हमने लगा लिया। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये है अपना वीकली CPR। आज यहीं पे मार्केट ऊपर गया तो मैं यहीं पे आपको बाय दिया था, ठीक है, क्योंकि वीकली CPR से ही मार्केट ऊपर चल चुका था। और अगर आप देखोगे तो मार्केट अभी कहाँ पे फंसा हुआ है, प्रीवियस वीक हाई के पास। ये ब्लू लाइन जो आपको दिख रहा है ये प्रीवियस वीक हाई है, जो कि लेवल ये था। ठीक है, तो अगर प्रीवियस वीक हाई ब्रेक होता है तो साथ में अपने पास आर वन क्या आएगा वीकली CPR का लेवल थ्री नाइन सिक्स फाइव फाइव। ठीक है, ये लेवल ब्रेक होगा तो उसके बाद रेसिस्टेंस हमारा क्या आएगा थ्री नाइन सेवन सिक्स जीरो। तो यहाँ पे भी जो भी रेसिस्टेंस सपोर्ट हमें दिख रहा है ये भी अपन मार्क कर लेंगे। तो चलिए फिर ये भी मार्क करते हैं। यहाँ पे इंस्टेंट हमारे पास ये मिलेगा रेसिस्टेंस थ्री नाइन सेवन फोर one. ठीक है, three nine seven sorry three nine four seven one, ठीक है, इसे भी अपन मार्क कर लेते हैं, यहाँ पे कहीं पे है। और उसके बाद अपन इसे ही मार्क कर लेते हैं जो कि है वीकली का आर वन, ठीक है। और मैं क्यों मार्क कर रहा हूँ वो अभी आपको मैं बताता हूँ, क्योंकि जो भी लाइन अपना मार्क कर रहा हूँ मार्क कर रहा हूँ वो लाइन क्या होगा कि जब भी वो ब्रेक होगा तो हमें एक मोमेंटम फास्ट मिलेगा, और ऑप्शन बायर को हमेशा मोमेंटम ही ज़रूरत रहता है मार्केट में। हमें अगर मोमेंटम मिल गया तो मार्केट हमें अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे जाकर हमें टुमारो CPR लगा लेना है। हमने टुमारो CPR यहाँ पे लगा लिया पाँच मिनट के चार्ट पे। अब देखिए हमारे सामने कितना अच्छा चार्ट आ चुका है और हमारे सामने सारा लेवल हमारे सामने है, ठीक है। अब प्लान करते हैं कि मार्केट अगर गैप अप, गैप डाउन या फिर फ्लैट ओपन होता है तो क्या क्या हो सकता है। सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ठीक है, मार्केट यहाँ पे अगर ओपन होता है, इमीडिएट उसको रेसिस्टेंस क्या मिलेगा, ये लाइन, ये लेवल क्या है 39650, ठीक है, इमीडिएट रेसिस्टेंस मिलेगा। और मार्केट अगर इसे ब्रेक करता है तो मार्केट कहाँ तक आएगा, वीकली सी सॉरी ये डेली CPR, जहाँ पे मार्केट सपोर्ट लेगा, ठीक है। ये ये अपना THURSDAY के लिए CPR रहेगा और साथ में अपना मूविंग एवरेज भी है जो मार्केट को सपोर्ट देगा। ये हुआ मार्केट फ्लैट ओपन होकर नीचे आएगा तब। अगर मार्केट फ्लैट होकर ऊपर जाता है तो ये रेसिस्टेंस देगा, अगर ये ब्रेक होगा, रिटेस्ट करेगा, फिर से ऊपर जाएगा तो यहाँ पे हमारे लिए रेसिस्टेंस होगा 39760। ये ब्रेक होगा तो हमें अच्छा खासा एक अप मूव दिख सकता है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ कि अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाएगा तो क्या होगा। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है और इसके ऊपर ओपन होता है और यहाँ पे थोड़ा टाइम पास करता है, बेस बनाता है और ये बेस का ब्रेक ब्रेकआउट करता है और उसके बाद मार्केट ऊपर जाता है, तो उसमें हमें जो मोमेंटम मिलेगा वो बहुत फास्ट मोमेंटम मिलेगा और प्रीमियम बहुत जल्दी से बढ़ेगा उसमें, ठीक है। और अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, यहाँ पे क्लोज हुआ है, अगर मार्केट इधर कहीं गैप डाउन ओपन होता है तो ये CPR के अंदर रहेगा, ठीक है। जब तक ये CPR का ब्रेकडाउन नहीं करेगा हमें कोई ट्रेड जल्दी मिलेगा नहीं, ठीक है। और ये CPR का ब्रेकडाउन होगा उसके बाद क्या होगा, हमें छोटा सा इधर स्कैल्पिंग दिख सकता है, ठीक है। और इसमें क्या होगा कि अगर बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हो गया, इधर अगर गैप डाउन ओपन हो गया मार्केट, तो 200 एस में फिर उसको हिट करके मार्केट को फिर से ऊपर ले जाने की कोशिश करेगा और ऊपर इमीडिएट रेसिस्टेंस आपको क्या मिलेगा, डेली CPR, ठीक है। तो आई होप आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें। आप हमारे साथ टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.